YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain abhi tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
फसल अवशेषों के प्रबंधन विषय पर मुख्य सचिव डीएस ढेसी की अध्यक्षता में सोमवार को सिटी के पंचायत भवन में महत्वपूर्ण बैठक हुई और बैठक में अंबाला के साथ साथ कुरुक्षेत्र, यमुनानगर, कैथल, करनाल और पानीपत जिलों के डीसी और कृषि विभाग के अधिकारियों ने भाग लिया। मुख्य सचिव ने अधिकारियों से कहा कि फसल अवशेष जलाए जाने के कारण पिछले दो वर्षों से राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में प्रदूषण का स्तर निरंतर बढ़ने की समस्या पेश आ रही है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा इसे गंभीरता से लेते हुए पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश की सरकारों को बढ़ते प्रदूषण की समस्या से प्रभावी तरीके से निपटने के निर्देश दिए गए हैं। केंद्र सरकार ने इस कार्य के लिए हरियाणा सरकार की 215 करोड़ रुपयों की राशि उपलब्ध करवाई है। इस राशि से जहां किसानों को जागरूक करने के लिए विभिन्न माध्यमों से जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं, वहीं किसानों को फ-, फसल अवशेष के प्रबंधन के लिए आधुनिक कृषि यंत्र अनुदान पर भी उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। तो यहां पर आपको बता दें कि पराली जलाने का सीजन आने वाला है और इसी को लेकर के हरियाणा सरकार जो है वो सक्रिय होती हुई नजर आ रही है। 215 करोड़ रुपए की राशि जो है वो उपलब्ध करवाई गई है ताकि किसानों को जागरूक किया जा सके, किसानों को यंत्र उपलब्ध करवाए जा सके कि किस तरह से पराली की समस्या से निपटना है। और यहाँ पर दिशा निर्देश भी जारी किए गए हैं कि पराली को न जलाया जाए, क्योंकि पराली जलाने से आसपास के क्षेत्रों में प्रदूषण फैलता है। और इसी को लेकर के हरियाणा सरकार यहां पर सक्रिय होती हुई नजर आ रही है। 215 करोड़ की राशि यहां पर आपको बता दें कि जारी की गई है। दिल्ली में लगातार प्रदूषण बढ़ता है इस पराली की वजह से और केंद्र सरकार यहां पर गंभीर है और हरियाणा सरकार भी यहां पर सक्रिय होती हुई नजर आ रही है। तो हरियाणा सरकार को राशि उपलब्ध करवाई गई है, केंद्र सरकार की ओर से 215 करोड़ रुपयों की राशि दी गई है ताकि ये जो पराली की समस्या समस्या है इससे निपटा जाए। तो पराली जलाने की वजह से आसपास के क्षेत्रों में प्रदूषण लगातार फैलता है और इसी को लेकर के केंद्र सरकार ने गंभीरता दिखाई है और 215 करोड़ रुपए की राशि हरियाणा सरकार को उपलब्ध करवाई है ताकि इस समस्या से निपटा जा सके, किसानों को जागरूक किया जा सके, यंत्र उपलब्ध करवाए जा सके और पराली जलाने की जो समस्या है उसके, उसका निपटारा किया जा सके। तो यहाँ पर आपको बता दें कि पराली जलाने की वजह से आसपास के क्षेत्रों में प्रदूषण फैलता है, जिसको लेकर के इस बार केंद्र सरकार पहले से ही गंभीर नजर आ रही है।